Welcome students. तो आज हमारा topology में लेक्चर नंबर फोर है और लास्ट लेक्चर में हमने topology on a set की डेफिनेशन की थी और Topological space की डेफिनेशन की थी और कुछ हमने एग्जांपल्स की थी जिसके थ्रू हमने देखा था कि हम एक किसी भी सेट पर Topological space जो हम बनाते हैं वो यूनिक नहीं होती, बहुत सारी हम Topological space हैं वो बना सकते हैं। और कैसे हम चेक कर पाते हैं कि कोई भी हमारे पास सेट है वो एक Topological space फॉर्म हो रहा है नहीं। ओके, तो लास्ट लेक्चर में हमने एक फाइनाइट सेट के ऊपर बात की थी। तो अब हम क्या करते हैं, एग्जांपल्स करते हैं topology Topological स्पेसेस की on a infinite set. Okay, तो सबसे हम सिंपलेस्ट सेट जो हमारा इनफाइनाइट सेट होता है वो हम सेट ऑफ natural numbers ले लेते हैं। दैट इज़ एन हमारे पास क्या है, एक set of natural numbers. Okay, तो इसके ऊपर जो है हम अब एक topology जो है वो डिफाइन करते हैं, दैट इज़ टाउ, वो हमने अब इसको डिफाइन करते हैं। तो इसमें अब हम क्या करते हैं, एक तो हम एम्प्टी सेट रखते हैं इसमें और ख़ुद एक हमारे पास जो है सेट ऑफ natural numbers रखते हैं, और उसके बाद इसमें अब हम क्या करते हैं, कलेक्शन कर लेते हैं, that is a collection of all finite subsets of N के। मतलब इसमें हमारे पास कौन-कौन से मेंबर्स होंगे, एक तो एम्प्टी सेट होगा और एक एन होगा और इस तरह के कुछ ए अपने हमारे जो हैं सबसेट होंगे पावर सेट ऑफ एन के, ठीक है। बट उनका जो ऑर्डर होगा वो फाइनाइट होगा, मतलब कि हमने फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स ही उसमें लेने हैं जो भी सेट्स लेना है, ठीक है। तो इसका मतलब इसके पास हमारे पास ये एम्प्टी सेट हो सकता है, ये एन हो सकता है, एक ये सिंगलटन सेट हो सकता है, सिंगलटन सेट टू हो सकता है, सिंगलटन सेट फोर हो सकता है, ठीक है। इसी तरह से ये सिंगलटन सेट वन टू हो सकता है, सिंगलटन सेट हमारे पास वन थ्री हो सकता है, सिंगलटन सेट हमारे पास वन फोर हो सकता है। इसी तरह से जितने भी आप पॉसिबल इनके फाइनाइट सेट बना सकते हैं वो सभी के सभी हमने इनकी कलेक्शन की है। ओके, तो अब हम प्रॉपर्टीज़ को चेक करते हैं, क्या ये हमारे पास एक Topological space बनेगी या नहीं बनेगी। ओके, तो सबसे पहले देखिए एम्प्टी सेट पड़ा है तो सेट ऑफ natural नंबर पड़ा है। तो अब हम क्या करते हैं, इनकी यूनियन को चेक करते हैं, ठीक है। तो यूनियन को चेक करने के लिए मैं क्या करता हूँ, सेट्स लेते हैं, that is a singleton set two लिया मैंने, सिंगलटन सेट मैंने थ्री लिया, सिंगलटन सेट फोर लिया, सिंगलटन सेट मैंने फाइव लिया, सिंगलटन सेट मैंने सिक्स लिया, and up to so on. जितने भी मेरे पास natural numbers हैं वो सभी के सभी मैंने ले लिए एक्सेप्ट वन, वन नहीं लिया, वन का सिंगलटन सेट नहीं लिया, उसके अलावा जितने भी हैं सभी ले लिए। तो यहाँ पर जो मेरा इंडेक्स सेट है वो क्या बन जाएगा कि मैं सेट ऑफ natural numbers में से वन को रिमूव कर दूँ, ठीक है, और जी एन जो सेट्स हैं वो हमने डिफाइन कर दिए, एन सिंगलटन सेट डिफाइन कर दिए, बट यहाँ पर एन हमने वन नहीं लिया। ओके, अब देखिए, अब जो मेरे पास ये सिंगलटन सेट बन रहे हैं, इनकी अगर हम यूनियन कर देंगे, इन सब की हम यूनियन कर रहे हैं, ठीक है, जितने भी natural numbers हैं सभी की यूनियन कर दी, तो ये हमारे पास क्या मिलेगा, set of natural number minus one, सिर्फ यही मिलेगा। अब ये सारे के सारे हमारे पास क्या हैं, ओपन सेट्स हैं, क्योंकि हमने टाउ में से ही लिए हैं। अब उनकी यूनियन करने के बाद हमें ये सेट मिला, बट जो ये सेट है वो हमारे पास क्या है, एक इनफाइनाइट सेट है, ये फाइनाइट सेट नहीं है। तो इसका मतलब ये सेट हमारे पास नॉट ओपन, ये ओपन सेट नहीं है हमारे पास, यूनियन की हमने बट ये नहीं बना, ठीक है, तो ये टाउ को बिलोंग नहीं कर रहा। तो इसका मतलब ये हमारे पास जो है एक topological space है, वो फॉर्म नहीं करने वाला। ओके, तो अब हम हमारी सेकंड एग्जांपल करते हैं। तो सेकंड एग्जांपल में हमने फिर से सेट ऑफ natural numbers ही लिए हैं, और जो हमने कलेक्शन ली है अब उसमें हमने क्या रखा है, एक तो एम एम्प्टी सेट रखा है, एक सेट ऑफ natural numbers रखा है, और इस तरह के सेट्स रखे हैं G N which is equal to one two three four five six up to so on N. Okay, इस तरह के सेट्स की कलेक्शन की है। मतलब इसमें हमारे पास कैसे सेट्स हैं, एम्प्टी सेट है, एन है, सिंगलटन सेट वन है, अब वन टू है, उसके बाद वन थ्री है, उसके बाद one sorry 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 ठीक है। तो देखिए इसमें हमारे पास कौन कौन सी कलेक्शन है, हमारे पास एक एम्प्टी सेट है, सेट ऑफ natural numbers हो गया, उसके बाद सिंगलटन सेट वन होगा, उसके बाद वन टू होगा, उसके बाद वन टू थ्री होगा, उसके बाद नेक्स्ट जो है वन टू थ्री फोर होगा, उसके बाद one two three four five होगा, एंड सो ऑन। इसी तरह से ये हमारी कलेक्शन जो है वो चलती जाएगी। इसमें हमारे पास इनफाइनाइटली मेंबर्स होंगे, ठीक है। इसी तरह से ये हमारे पास जो है वो चलता जाएगा आगे आगे, ठीक है। तो ये हमारे पास टाउ की कलेक्शन होगी। अब हम बात करते हैं कि ये Topological space जो है हमारी कंस्ट्रक्ट करने वाला है या नहीं। तो सबसे पहले देखिए एम्प्टी सेट भी इसमें पड़ा है, सेट ऑफ natural number भी इसमें पड़ा है। अब यूनियन की बात करते हैं। देखिए अब इसमें हम दो तरह की यूनियंस ले सकते हैं। एक, जब हम जो यूनियन ले रहे हैं वो फाइनाइट सेट्स की ले रहे हैं, कुछ भी हमने फाइनाइट सेट उठा लिए उनकी यूनियन ले रहे हैं, या नेक्स्ट केस हो सकता है कि जितने भी हमारे पास ये सेट्स बन रहे हैं इन सभी की यूनियन कर दी हमने, ठीक है। अगर हम कहीं पर रुकेंगे, ठीक है, तब तो फाइनाइट नंबर ऑफ सेट्स आएंगे, नहीं तो हम सेकंड केस बन सकता है, इन सभी की यूनियन कर सकते हैं। दो केसेस बनते हैं, ओके। तो सबसे पहला केस ये होता है कि जो हम हमारे पास जो इंडेक्स सेट लिया हमने, जो हमने हमारे पास जो है इंडेक्स सेट लिया है वो एक फाइनाइट सेट है, ओके। इंडेक्स सेट जो हमने लिया है, आप इंडेक्स सेट से छोड़िए, आप सिंपली करते हैं हम इसको। देखिए जैसे कि हमने यूनियन की, हमने एक वन ले लिया कोई भी, यूनियन करने के बाद हमने वन टू थ्री ले लिया, उसके बाद हमने कोई और सेट उठा के ले लिया, वन टू थ्री फोर ले लिया, ठीक है। इसी तरह से हमने one two three four five six ten ले लिया, ये सेट ले लिया, ठीक है। इस तरह के कि एंड हो जाएगा कहीं ना कहीं पर। अगर हम इन सब की यूनियन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर जो सेट पड़ा है सबसे बड़े वाला वही मिलेगा, और वो तो इसमें होगा ही होगा, ठीक है। तो इसको हम जनरली कैसे मानते हैं कि मान लीजिए जो हमारे पास इंडेक्स सेट है, फर्स्ट केस होगा कि इंडेक्स सेट हमारा फाइनाइट होगा, कुछ ना कुछ फाइनाइट होगा। अगर वो फाइनाइट होगा तो उसका जो सुप्रीमियम होगा वो एग्जिस्ट करने वाला है फाइनाइट सेट का, और मान लेते हैं वो एन नोट है, ठीक है, मान लेते हैं वो हमारे पास क्या बनेगा भाई, एक एन नॉट बनेगा। और अगर हम इन सभी की यूनियन करते हैं इस इंडेक्स सेट पे, ठीक है, तो हमें क्या मिलने वाला है, फाइनाइट होगा। जो सबसे लास्ट वाला सेट होगा that is N naught, union करने के बाद वही मिलेगा। अब जैसे इनकी यूनियन कर रहे हैं, इसमें सबसे लास्ट सेट कौन सा है, ये, इनकी यूनियन करेंगे तो यही मिलेगा। अब ये सेट जो है इसमें पड़ा है वो क्या है हमारे पास, ये है, that is it belongs to tau, इसमें बिलोंग कर गया, ठीक है। दूसरी बात आती है, जब हम ये जो इन्फानाइटली चलता जाएगा, यूनियन जो हमने ली है वो इन्फानाइट सेट्स की ली है, वो कभी ख़त्म नहीं होगी। तो इस केस में जो हमारे पास सुप्रीमियम आएगा, ठीक है, इसका वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, that is the does not exist. हमने कहीं पर रुका ही नहीं, सीधे ही सारे के सारे जितने यहाँ से लेकर यहाँ तक जितने भी बन रहे हैं सबकी कलेक्शन ले लिया हमने, ठीक है। तो इस केस में देखिए जब हम ये ओपन सेट्स लेंगे, इन सभी की कलेक्शन करेंगे ओवर लैम्डा, तो हमें पूरा का पूरा सेट ऑफ natural number नहीं मिल जाएगा। अगर यहाँ से लेकर जितने भी आगे आगे तक चलते जा रहे हैं उन सभी की यूनियन करेंगे तो हमें सेट ऑफ natural number मिल जाएगा, और सेट ऑफ natural number भी हमारा इस टाउ कलेक्शन में पड़ा है। तो इसका मतलब ये हमारे पास अब ये जो है एक प्रॉपर्टी है वो सेटिस्फाई कर रहा है। ओके, अब हम बात करते हैं इंटरसेक्शन की। ओके, तो इंटरसेक्शन के लिए देखिए मैं कोई भी ए वन ए टू कोई दो मेंबर्स ले लेता हूँ टाउ में से। अगर ए वन इसमें कोई मेंबर है तो वो कैसा होगा, कुछ वन टू थ्री फोर फाइव कहीं ना कहीं जाकर ख़त्म होगा, से यहाँ पर ख़त्म हुआ। उसी तरह से ए टू ले लेते हैं हम, that is one two three four five, ये भी कहीं ना कहीं जाकर ख़त्म होगा, ठीक है। अब इनकी हम करते हैं इंटरसेक्शन, ठीक है। अब देखिए इंटरसेक्शन में क्या हो सकता है, दो केसेस बन सकती हैं हमारे पास। अब देखिए ये दो दो नंबर हैं जो हमारे पास एन वन और एन टू, ये फाइनाइट होंगे, ठीक है। सबसे पहले हो सकता है कि जो एन वन है वो एन टू से क्या हो, बड़ा हो। फॉर एग्जांपल के लिए जो हमारे पास ए वन सेट है वो कुछ इस तरह का है, ये सिक्स है और ए टू सेट है वो क्या है हमारे पास, उससे छोटा है, ए टू है, ठीक है। अब जब इनकी इंटरसेक्शन करेंगे तो कौन सा सेट आएगा, छोटे वाला, ठीक है, जो छोटा है मीन्स ए टू आएगा। अगर एन वन छोटा है हमारे पास एन टू से, ठीक है, अब मान लेते हैं कि ये मेरे पास ए टू है और ये ए वन है, ठीक है, तो फिर से छोटा आएगा, जो छोटा होगा सेट इंटरसेक्शन करने के बाद वही मिलेगा। तो इस केस में हमारे पास ए वन जो है वो आ जाएगा, ठीक है। या एन वन छोटा हो या एन टू छोटा हो, आएगा तो खुद हमारे पास यही होगा। और उनकी इंटरसेक्शन ए टू भी हमने कहाँ से लिया है, टाउ में से, ए वन भी टाउ में से है, तो इट मीन्स जब हम उनकी इंटरसेक्शन करने वाले हैं तो वो भी हमारे पास जो है टाउ को ही बिलोंग करने वाली है।
ओके, तो सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ जो है हमारी वो सेटिस्फाई हो गई हैं। तो इट मीन्स जो ये हमारे पास सेट बन रहा है वो हमारे पास एक Topological space है वो फॉर्म हो रही है। और जो ये हमारे पास Topological space फॉर्म होती है इसे हम बोलते हैं इनिशियल सेगमेंट। तो आगे हम एक सेट ऑफ natural number पर ये एक दूसरी topology डिफाइन करते हैं। उसमें देखिए हमने क्या किया है, एक सेट ऑफ natural number होगा, ठीक है, एम्प्टी सेट और natural number हमने उसमें रखे हुए हैं। और हम एक और अब सेट डिफाइन करते हैं, that is G M set हमने क्या किया डिफाइन करते हैं। और उस सेट को हम कैसे डिफाइन करते हैं, M, M plus one, M plus two and so on, ठीक है, for all M belongs to set of natural number. तो मीन्स इसमें हमारे पास कौन कौन से हैं, सबसे पहले जी वन होगा, उसमें one two three four five and so on ये सेट होगा। उसके बाद जी टू सेट जो डिफाइन किया हमने वो इस तरह से डिफाइन किया है, टू थ्री फोर फाइव सिक्स। उसी तरह से हमने जी थ्री सेट डिफाइन किया है, three four five six seven and so on, ठीक है। इस तरह से हमने सेट डिफाइन किए हैं। तो उस पर अब हम एक topology डिफाइन करते हैं, उसमें हम एक सेट एम्प्टी सेट रखते हैं, सेट ऑफ natural number रखते हैं, और जो ये हमारे पास जी एम वाले सेट हैं वो रखते हैं सारे के सारे जितने भी पॉसिबल्स हैं। तो हम चेक करते हैं क्या ये हमारे पास topology बन रही है या नहीं। तो देखिए इसमें जो ये सेट्स हैं हमारे पास, एम्प्टी सेट भी पड़ा है, natural number भी पड़ा है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं इनकी यूनियन की। तो यूनियन के लिए अब हम क्या करते हैं, कोई भी हम एक कलेक्शन ले लेते हैं, आर्बिट्रेरी कलेक्शन ले लेते हैं हम अब कोई भी इसकी, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये होगी कि जो ये सेट्स हैं वो हमारे सबसेट्स ही बन रहे हैं सेट ऑफ natural number के, ठीक है। तो अब देखिए जब भी हम इस तरह की कोई अब कलेक्शन लेंगे तो उसमें कुछ ना कुछ ये सेट्स लेंगे, कुछ ना कुछ हम क्या करेंगे इसमें से सेट्स लेंगे इस तरह के। और हमने क्या करना है, जब भी हम इनकी यूनियन करेंगे सेट्स की, इस कलेक्शन की, तो उनकी यूनियन करने के बाद हमें क्या मिलेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने जैसे इन दोनों की यूनियन की, तो इन दोनों की यूनियन करने के बाद हमें क्या मिला, जी वन। इन दोनों की यूनियन करी तो हमें क्या मिलेगा, जी टू मिलेगा। मतलब कि जो हमारे पास ये स्टार्टिंग वाला एलिमेंट है, जो यूनियन में जितने भी होंगे, जो सबसे छोटा होगा वही हमें यूनियन करने के बाद मिलने वाला है। तो इसके लिए अब हम क्या करते हैं, एक ऑर्डर में ही हमारी जो है इंडेक्सिंग करेंगे। तो उसके लिए अब हम क्या करते हैं, इन्फीमियम ले लेते हैं इस कलेक्शन का, जो हम मान लेते हैं हमारे पास एम नोट बन रहा है, ठीक है। और जब भी हम इनकी यूनियन करेंगे तो हमें सबसे छोटे वाला मिलने वाला है, तो हमें कौन सा सेट मिल जाएगा, एक M naught, M naught plus one, M naught plus two and so on, ये मिल जाएगा, ठीक है। और ये भी हमारे पास एक इसका ही मेंबर है, तो यूनियन जो है हमारे पास वो इसमें बिलोंग कर रही है। अब इंटरसेक्शन की बात करते हैं, उसी तरह से हम जी वन एक सेट ले लेते हैं, ए वन कोई सेट ले लेते हैं, इंटरसेक्शन वो कैसा होगा, कुछ इस तरह का होगा। मान लेते हैं वो कुछ हमारे पास एम वन कोमा, इसे छोड़िए, M comma M plus one, M plus two and so on, कुछ इस तरह का होगा। उसी तरह से हम ए टू ले लेते हैं, वो कुछ मान लेते हैं हमारे पास R, R plus one, R plus two and so on, इस तरह का होगा। अब हम करते हैं इनकी इंटरसेक्शन करते हैं और देखते हैं कि जब हम इनकी इंटरसेक्शन करेंगे हमें क्या मिलेगा, ठीक है। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। सबसे पहले हम जैसे हमने मान लिया कि हमने जो ए वन लिया है उसको हमने टू थ्री फोर फाइव इस तरह से लिया, और ए टू जो है हमने वो कुछ थ्री फोर फाइव इस तरह से लिया, ठीक है। तो अब यहाँ से हमारे पास दो पॉसिबल केसेस हो सकते हैं। सबसे पहले जो m है हमारे पास वो छोटा हो r से और m जो है एक बड़ा हो r से, ठीक है। मतलब जो ए वन सेट है हमारे पास वो बिल्कुल इस तरह सा बना है, टू लेस है हमारे पास इस तरह के। अब जब हम इनकी इंटरसेक्शन करेंगे तो हमें कौन सा मिल रहा है, यहाँ पर ए टू मिल रहा है, मतलब कि बड़े वाला मिल रहा है, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, ए टू के, ठीक है। मतलब कि जो नंबर हमारे पास बड़ा होगा वही हमें सेट जो है मिलने वाला है। अब इनकी इंटरसेक्शन करने के बाद हमें थ्री फोर फाइव मिलता, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर टू ले लेता हूँ ठीक है। अब इनकी इंटरसेक्शन करेंगे तो हमें ए वन मिल रहा है, ठीक है। मतलब ये भी हमारे पास किस में बिलोंग करेगा, हमारा टाउ में बिलोंग करेगा। तो ये भी हमारे पास जो है एक topological space फॉर्म होगी और इस topological space को हम बोलते हैं final segment topology on R के ऊपर, ठीक है। तो हमने तीन एग्जांपल की हैं सेट ऑफ natural number पे। सबसे पहले जो topology फॉर्म नहीं होती थी, फिर हमने initial segment topology की है, अब हमने।